नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Admissionwala पर। और हाँ, जैसे कि हम हेडिंग देख रहे हैं कि MHT CET 2020 का आगाज हो गया है और cetcell ने आज ही एक नोटिस इश्यू कर कर बताया है कि CET इस साल होगी, कब होगी, उसका क्या रहेगा पैटर्न, और अगर हमें कुछ सुझाव देना है, क्योंकि पिछले साल हमने देखा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को बहुत सारी तकलीफ का सामना करना पड़ा, उसकी वजह से कई सारे स्टूडेंट्स अच्छे कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पाए और यही हाल इस साल ना हो जाए, इसलिए हम क्या कर सकते हैं उसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी लेंगे। तो चलिए बिना देरी के करते हैं वीडियो में शुरुआत। तो दोस्तों, जैसे कि आज cetcell ने बताया है कि स्टेट कॉमन एंट्रेंस सेल, जो हम जिसे हम cetcell बोल, बोलते हैं मुंबई, उनकी तरफ से महाराष्ट्र में जितने भी अनएडेड कॉलेज और जितने भी जो आई I Ts, N I T छोड़कर और बाकी के जो कॉलेजेस है जो कि डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के, एजुकेशन के अंडर आते हैं और जो कि स्टेट कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो सेल है उनके अंदर आते हैं, तो उन सभी के एडमिशन प्रोसेस के लिए MHT CET 2020, 20 का आगाज किया है और वो एग्जाम होगा। उसके लिए लेंगे थोड़ी सी जानकारी। तो जनरली ये ऑनलाइन तरीके से एग्जामिनेशन होगा, बिल्कुल पिछले साल की तरह दो गुटों में उनका डिवाइडेशन होगा, पीसीएम और पीसीबी के दो वो ग्रुप करेंगे और उनके द्वारा वो एग्जामिनेशन होगी। तो जैसा कि बताया उन्होंने कि इस एग्जाम का जो पीरियड रहने वाला है वो 16 से लेकर 20 दिनों तक हो सकता है और अलग-अलग सत्र में, जैसे कि पिछली बार भी हुआ था, तो अलग-अलग सत्र में ये एग्जामिनेशन होगा। फिलहाल उन्होंने पूरी इंफॉर्मेशन नहीं दी, या सिर्फ उन्होंने आगाज किया है कि CET होगी और बिल्कुल पिछले साल जैसे ही होगी और बाकी का जो पूरा जो डिटेल है, जैसे जैसे आगे जाएंगे, जैसे जैसे उनका नोटिफिकेशन आएगा, हम उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन फिलहाल हम सिर्फ ये देखेंगे कि कैसी होगी CET, ताकि हम हमारा अभी से उसका प्रिपरेशन शुरू कर देंगे। तो ये एग्जामिनेशन जनरली मई 2020 के दूसरे और तीसरे हफ्ते में हो सकती है और दूसरे जो एग्जामिनेशन होंगे और बाकी के विद्यापीठ की अगर एग्जामिनेशन उस दरमियान होगी तो उसको उनको सब मद्देनजर रखते हुए इसमें चेंजेस हो सकता है, ऐसा cetcell ने कहा है। एग्जामिनेशन का डिटेल टाइम टेबल आपको यथावकाश उपलब्ध होगा और जैसे भी उपलब्ध होगा हम आपको उसके बारे में जरूर बताएंगे। दूसरी बात है कि क्या पैटर्न रहेगा, कैसी होगी एग्जामिनेशन, क्या उस चेंजेस होंगे, पिछली बार का अगर जो अनुभव आया था तो उससे क्या चेंजेस हो सकते हैं। हमें तो अपेक्षाएं थी बिल्कुल चेंजेस की, लेकिन जी नहीं, बिल्कुल पिछली बार की तरह ही ये एग्जामिनेशन होगा।
उनका पैटर्न बिल्कुल पिछले जरा जैसा ही होगा, नॉर्मलाइजेशन होगा आपके मार्क्स का और उसका रिजल्ट परसेंटाइल में आपको मिल जाएगा। नॉर्मलाइजेशन का और परसेंटाइल का भी जो भी फॉर्मूला होगा और संबंधित जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे वो आपको पहले दिए जाएंगे, आप उसका अध्ययन कर पाओगे और फिर आपका जो फाइनल रिजल्ट आने वाला है वो आपका परसेंटाइल में मिलेगा। दूसरा बात है कि अगर पिछले साल का हम अनुभव देखते हैं तो बहुत सारे हमारे मन में शंका रहेगी। पिछले साल बहुत सारे क्वेश्चन का हमें आंसर आखिर तक नहीं मिला था, तो हम यही इस साल हमें जागरूक रहना पड़ेगा और हमें सीईटी के पहले ही हमारी जो, हमारे मन में जो शंका थी, जो मेन क्वेश्चन था पिछले बार के जो अलग-अलग ग्रुप वाले स्टूडेंट्स जैसे कि पीसीएम और पीसीबी, उनको कम मार्क्स आए थे कंपैरेटिव टू जो लोगों ने पीसीएमबी कॉमन ग्रुप था जिनका, उन स्टूडेंट्स के मुकाबले उनको कम मार्क्स आए थे, उनका परसेंटाइल कम हुआ था और उन्हें अच्छा खासा नुकसान भी हुआ है। बहुत सारे स्टूडेंट को उनका अच्छा कॉलेज उनको नहीं मिला है और यही बात इस साल ना हो जाए इसलिए हमें जागरूक रहना होगा। और जनरली 1 नवंबर से cetcell उनके वेबसाइट पर ऑनलाइन सुझाव हमसे ले रहा है, तो मैं आप सभी को जो भी स्टूडेंट्स अभी एडमिशन लेने वाले हैं अगले एकेडमिक ईयर में, तो मैं उनसे गिनती करूंगा, उनसे मैं ये करूंगा, प्रार्थना करूंगा कि आप चाहिए वहां पे ज़्यादा से ज़्यादा आपके सुझाव और जो पिछले साल अभी फर्स्ट ईयर में पढ़ रही है या फिर जो पिछले साल के स्टूडेंट जिन्होंने ये अनुभव किया है उनको जो दिक्कत आई तो उनका जरूर आप वहां पे बताएं ताकि अगले आने वाले स्टूडेंट्स का ज़्यादा नुकसान ना हो, उनको फायदा हो। तो चलिए स्टूडेंट्स, फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। जैसी जैसी आगे की इंफॉर्मेशन आ जाएगी वैसे वैसे हम आपके साथ रहेंगे और जैसी जैसी अपडेटेड इंफॉर्मेशन आएगी मैं आपको अपडेट करने की कोशिश करूंगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है और जो लेटर उन्होंने दिया था, जो नोटिस उन्होंने दिया था, वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक उसका दे दूंगा या उनके वेबसाइट पर जाकर आप उसे डाउनलोड करके देख भी सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे फिर अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर करने में भी कोई कंजूसी मत कीजिएगा। Thank you.